Welcome back friends, this is Current Affairs Funda. आज की इस वीडियो में मैं आपको क्वेश्चन सॉल्व करके दिखाऊंगा कि आपको एग्जाम्स में किस तरह से अप्रोच करना है। ये हमारा Simplification का सेशन है। बेसिकली कुछ लोगों का अभी आरआरबी ऑफिस असिस्टेंट का एग्जाम बचा हुआ है, तो जो क्वेश्चंस 12 और 13 तारीख में आए थे उन क्वेश्चंस के ऊपर हम यहाँ पर एनालिसिस करेंगे कि आपको Simplification में किस तरह से अप्रोच करनी है, कहाँ कहाँ पर आपको कैलकुलेशंस अवॉइड करनी है। तो यहाँ पर मैं आपको लाइव सारे स्टेप्स भी दिखाऊंगा। ये दोस्तों वीडियो जो है ये कंप्लीट, इसका क्रेडिट मैं देना चाहूँगा बिट्टू के लिए, इन्होंने काफ़ी मेहनत करी है इस वीडियो के कंटेंट्स को तैयार करवाने में। तो अगर आप पहली बार ये वीडियो देख रहे हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें, दोस्तों वीडियो को लाइक करें, कमेंट करके आप अपने डाउट्स पूछें, साथ में इस वीडियो को शेयर करना ना भूलें। स्टार्ट करते हैं अपने पहले क्वेश्चंस की ओर। सबसे पहले कुछ क्वेश्चंस जो है वो देखने में आपको काफ़ी इजी लगेंगे, लेकिन एग्जाम्स में अगर हम उनको कैलकुलेट करने लग जाएंगे तो हमें थोड़ा सा टाइम लगता है। ये क्वेश्चन आपका आरआरबी के ऑफिसर, ये आरआरबी के ऑफिस असिस्टेंट में बेसिकली क्वेश्चन पूछा था। अब देखो 1120 माइनस फोर एट्टी, तो अगर मैं इसको डायरेक्टली यहाँ पर लिख के सॉल्व नहीं करूंगा, अब जीरो में से जीरो को लेस करूंगा, जीरो बचेगा। अब यहाँ पर ये दो है, दो में से आठ जाएगा नहीं, बारह हो जाएगा, बारह में से आठ गया कितना बचा चार, और यहाँ पर कितना बचा आपका, फिर ये दस बचा, दस में से चार गया छः, छः सौ चालीस बचा। अब ध्यान लो यहाँ पर ये क्वेश्चन मार्क है, इसके प्लेस पर आपका एक्स होगा डिवाइडेड बाई थ्री, तो अब तीन की मल्टीप्लाई इसके साथ करनी है। अब देखो तीन की मल्टीप्लाई तो मुझे आसानी से आती है, तो जैसे ही मैं तीन की चौंसठ इंटू थ्री, साठ इंटू थ्री कितना होता है वन एट्टी होता है, ध्यान देना। फोर इंटू थ्री कितना होता है बारह होता है, मल्टीप्लाई नहीं करूंगा, एक सौ अस्सी प्लस बारह कितना होता है one ninety two, zero as it is रख दूंगा, उन्नीस सौ बीस इसका आंसर हो जाएगा। कुछ चीजें अगर मैं करने बैठूंगा कि छह सौ चालीस इंटू थ्री और इसको करना है, तो ये टीडीएस चीजें आपको एग्जाम्स में फॉलो नहीं करनी है। ओके, तो कंप्लीटली हमारा आंसर कितना होगा one nine two zero. Next question similar है, इसमें कहा गया है four divided by nine into three by eight और into question mark equal to forty eight. अब देखो फोर डिवाइडेड बाई नाइन ये आपका इस तरह से लिखा हुआ होगा एग्जाम्स में, इंटू थ्री बाई एट कुछ इस तरह से लिखा होगा, इंटू एक्स यहाँ पर होगा और ये फोर्टी एट। अब देखो सारी टर्म्स आपकी कैंसिल आउट हो जाएंगी, ये तीन बार कटेगा और ये कितने बार कटेगा, दो बार कटेगा। अब थ्री इंटू टू कितना हुआ सिक्स हो गया, तो मतलब एक्स बाई सिक्स अल्टीमेटली मुझे मिला इक्वल टू फोर्टी एट। अब देखो फोर्टी एट इंटू सिक्स मुझे करना है, ठीक है, क्या करना है फोर्टी एट इंटू सिक्स करना है। अब एक चीज और ध्यान रख लो, फोर्टी एट इंटू सिक्स की जगह आप क्या कर लो कि अभी यहाँ पर सिक्स को मल्टीप्लाई मत करना, थ्री इंटू टू आपका एज इट इज रहने देना। तो देखो मुझे फोर्टी एट इंटू टू पता है कितना होता है, नाइन्टी सिक्स होता है, ठीक है। नाइन्टी सिक्स इंटू थ्री अगर मैं करता हूँ तो नाइन्टी इंटू थ्री कितना होता है टू सेवेंटी हो गया, और सिक्स इंटू थ्री कितना हो गया एटीन हो गया, टू सेवेंटी प्लस एटीन कितना होता है ये हमारा हो जाता है टू डबल एट। तो यहां से भी हम आंसर को एक बार में निकाल सकते हैं। दूसरी चीज और बताऊं आपको कि आप फोर्टी एट इंटू थ्री कर सकते हैं। फोर्टी एट इंटू थ्री कितना होता है फोर्टी इंटू थ्री कितना हुआ वन ट्वेंटी, और एट इंटू थ्री कितना हुआ, ये एट इंटू थ्री हुआ ट्वेंटी फोर। तो वन ट्वेंटी प्लस ट्वेंटी फोर कितना हुआ वन डबल फोर, और इसका आपको जस्ट डबल करना है क्योंकि थ्री इंटू टू कर रहे हैं ना, तो पहले तीन से मल्टीप्लाई करके दो से मल्टीप्लाई कर दो, लेकिन एक बार में छह से करोगे तो पहले आपको मल्टीप्लाई करने में थोड़ी सी प्रॉब्लम्स होती है, लेकिन ये हम मेंटली कैलकुलेशन कर सकते हैं। तो डायरेक्टली अल्टीमेटली आंसर क्या आएगा टू डबल एट। तो कुछ ऐसी अप्रोच भी आप एग्जाम्स में फॉलो कर सकते हैं जो आपको सुटेबल लगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये क्वेश्चन आपका आया था thirty percent of question mark divided by five equal to two seventy. तो देखो थर्टी परसेंट ऑफ, यहाँ पर क्वेश्चन मार्क है, इसकी जगह एक्स लिख लो, अब डिवाइडेड बाई फाइव है इक्वल टू टू सेवेंटी, ये आपका क्वेश्चन ओरिजिनल था। अब देखो थर्टी परसेंट ऑफ एक्स है तो परसेंट हटेगा, ठीक है, थर्टी परसेंट का मतलब होता है डिवाइड बाई हंड्रेड होता है, तो ये क्या होगा थर्टी डिवाइड बाई हंड्रेड, तो थर्टी बाई टेन लिख सकता हूँ मैं इसको, जीरो एक पहले पहले काट दिया। अब देखो डिवाइड बाई फाइव है तो इसको क्या लिख सकते हैं one by five equal to two seventy, ध्यान देना यहाँ पर। अब देखो कि आप कर क्या सकते हो, ये आपका दस और पाँच कटने कटेगा नहीं तो तीन से इसको काट दो, नाइन्टी टाइम्स गया। अब देख लो दस इंटू पाँच कितना होता है पचास होता है। अब ये आपके ऊपर क्रॉस मल्टीप्लाई में नाइन्टी के साथ चला जाएगा। ओके, तो अगर मैं यहाँ पर x की बात करूं तो x की वैल्यू क्या निकलेगी आपकी नाइन्टी इंटू, अब ten into five, ten into five fifty होता है, तो मुझे पता है नाइन इंटू फाइव कितना होता है फोर फाइव होता है, दो जीरो आप एज इट इज लिख दो, पैंतालीस सौ हमारा आंसर आ गया। लेकिन हम एग्जाम्स में कुछ सिस्टमेटिक वे फॉलो नहीं करेंगे, डायरेक्ट क्वेश्चन देखेंगे और उसको हम सॉल्व कर देंगे। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं क्वेश्चन नंबर फोर की, तो लिखा है zero point zero eight into two point five plus one by two divided by seven. अब यहाँ पर ध्यान देना टू पॉइंट फाइव को क्या लिख सकता हूं मैं फाइव बाई टू लिख सकता हूं, तो देखो zero point zero eight into five by two हुआ हमारा plus one by two, one point two. तो अगर मैं फाइव बाई टू इससे काटूंगा तो ये कितना आ जाएगा जीरो पॉइंट फोर आ जाएगा। फाइव इंटू फोर अगर मैं करता हूं तो ये कितना हो जाएगा पॉइंट टू जीरो हो गया। अब point two zero plus one point two अगर मैं करता हूं, क्योंकि डिवाइडेड बाई सेवन भी है हमारा यहाँ पर, तो ये आपसे एक्स की वैल्यू पूछी है, तो वन पॉइंट टू में अगर पॉइंट टू जोड़ोगे कितना हो जाएगा वन पॉइंट फोर हो जाएगा। अब वन पॉइंट फोर को अगर सेवन से आप डिवाइड करते हो तो आपको डायरेक्टली कितना मिलता है पॉइंट टू जीरो मिल जाएगा। तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई पॉइंट टू जीरो। डायरेक्ट एग्जाम्स में हमें यही सिंपल स्टेप्स फॉलो करने हैं। कैलकुलेशंस आप ज़्यादा से ज़्यादा अवॉइड कर सकते हैं कि आपको जो चीज़ आती है उसको आप मत लिखो, जो ऐसी चीज़ जिसको आप भूल सकते हैं, मेंटली कैलकुलेट नहीं कर सकते, उसको आप पेपर पे नोट डाउन करो। नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ नंबर फाइव, ये क्वेश्चन आपका अभी आया था रिसेंटली, वन ट्वेंटी वन की पावर हाफ है, मतलब एक सौ इक्कीस लिखा है, इसकी पावर हाफ लिखी है, प्लस थ्री ट्वेंटी फोर लिखा है और इसकी पावर भी हाफ लिखी है। तो देखो पावर हाफ का मतलब सिंपली होता है कि अंडर रूट है, तो वन ट्वेंटी वन हुआ और ये रूट क्या हुआ थ्री ट्वेंटी फोर हो गया। अब ये किसका होता है ग्यारह का स्क्वायर होता है और ये किसका स्क्वायर होता है ये अठारह का स्क्वायर होता है। तो ग्यारह और अठारह कितना होगा ये हमारा हो जाएगा ट्वेंटी नाइन, ठीक है ट्वेंटी नाइन और प्लस क्वेश्चन मार्क के प्लेस पर आप एक्स लिखते हो equal to thirty four as it is लिख दिया, तो थर्टी फोर में से ट्वेंटी नाइन लेस कर दो फाइव आ गया, एक बार में आपका आंसर आ जाएगा। लेकिन कभी-कभी अगर फॉर्मेट आपको डायरेक्ट दिया है वन ट्वेंटी वन तब तो आप आसानी से कर लेते हो, लेकिन पावर हाफ दिया उसका मतलब अंडर रूट होता है, ठीक है।
क्योंकि अगर मैं लिख दूं x की पावर वन बाई टू तो ये क्या होता है हमारा अंडर रूट एक्स होता है, ठीक है। और अगर मैंने x की पावर थ्री बाई टू लिख दिया तो ये हमारा क्या होता है वन बाई रूट एक्स होता है, ठीक है। ये कुछ चीजें जो आपको समझनी पड़ेंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स की बात करूंगा। इसमें लिखा है one forty three point one six plus seven two four point one two minus x. इस क्वेश्चन मार्क की प्लेस पर आप एक्स रख लो इक्वल टू फोर हंड्रेड। अब देखो कभी भी ऐसे क्वेश्चन मत लिखना कि वन सिक्स और यहाँ पर seven two four point one two, इसको आप सॉल्व करने बैठो, एग्जाम्स में ये फॉलो मत करना। अब देखो ये सिक्स है और ये टू है, कितना हो गया एट हो गया। अब ये वन था और ये वन था, कितना हो गया टू हो गया। दोनों के बाद इक्वल डिस्टेंस पर डेसिमल लगा, डेसिमल लगा दिया। थ्री फोर सेवन हो गया, टू और फोर सिक्स हो गया, और सेवन और वन कितना हो गया एट हो गया। तो eight six seven point two eight, ठीक है, ये चीज हमारी हुई। अब क्वेश्चन मार्क को आप उधर भर दो, फोर हंड्रेड को इधर ले आओ, तो फोर हंड्रेड इसमें से लेस हो जाएंगे। तो सीधे सीधे पता है आठ सौ सड़सठ में से फोर हंड्रेड को लेस करता हूं तो कितना बचेगा four six seven point two eight, यही हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है। क्योंकि हम इस वाले स्टेप को भी फॉलो करके भी क्वेश्चन का आंसर निकाल सकते हैं, लेकिन ये चीजें हमें एग्जाम्स में फॉलो बेसिकली नहीं करनी होती हैं। नंबर सेवन की बात करूं तो लिखा है sixteen into fourteen into five plus question mark equal to one two zero zero, ठीक है। अब देखो sixteen into fourteen into five दिया है। अब देखो अगर मैं सोलह इंटू चौदह भी यहाँ पर कर सकता हूँ, लेकिन मैं इसकी मल्टीप्लाई करूंगा तो मुझे कुछ ना कुछ कैलकुलेशन तो करनी पड़ेगी, लेकिन मैं इसको नहीं करूंगा। पहले मैं चौदह इंटू पाँच करता हूँ, तो चौदह इंटू पाँच कितना होता है सत्तर होता है। सत्तर की अगर मैं सोलह से मल्टीप्लाई करता हूँ तो सोलह इंटू सेवन कितना होता है एक सौ बारह होता है, और जीरो यहाँ पर आ जाएगा, ग्यारह सौ बीस आ गया, प्लस क्वेश्चन मार्क आपका एक्स में कन्वर्ट हो गया, बारह सौ बचा। अब इस एक्स की वैल्यू निकालोगे तो ग्यारह सौ बीस उधर चले जाएंगे, बारह सौ में से ग्यारह सौ बीस घटाऊंगा कितना बचेगा अस्सी। डायरेक्टली हमारा आंसर कितना यहाँ से आ गया एट जीरो। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं क्वेश्चन नंबर एट की, तो लिखा है two whole one by three, ये लिखा हुआ है basically two whole one by three इस फॉर्मेट में, फोर होल वन बाई सिक्स, और अल्टीमेटली मल्टीप्लाई किससे है बारह से है, इक्वल टू क्वेश्चन मार्क पूछा है। अब देखो यहाँ पर थ्री है, यहाँ पर सिक्स है, तो थ्री इंटू टू कितना हुआ सिक्स हुआ, सिक्स प्लस वन कितना हुआ सेवन बाई थ्री हो गया, ठीक है। ये मैं आपको समझाने के लिए कर रहा हूँ। सिक्स इंटू फोर कितना हुआ twenty four, twenty four plus one कितना हो गया ट्वेंटी फाइव बाई सिक्स। अब देखो यहाँ पर हमारा seven by three twenty five by six, ठीक है। एलसीएम मतलब अब ये देख लो इसका डबल कर दो, सेवन का डबल कितना हुआ फोर्टीन और थ्री का डबल कितना हुआ six, plus twenty five by six. अब दोनों आपस में जुड़ जाएंगे तो जोड़ने पर कितना आएगा चौदह और पच्चीस जोड़ोगे तो ये कितना आपका आता है thirty nine, thirty nine by six, और बाहर मल्टीप्लाई बारह से था तो बाहर आपने मल्टीप्लाई बारह से कर दिया, छह से काटा दो बार हुआ, उनतालीस इंटू टू कितना हुआ सेवेंटी एट। तो हमारा आंसर कुछ इस तरह से भी आ गया। एग्जाम्स में ये क्वेश्चन मुश्किल से दोस्तों तीन से पांच सेकंड का, इससे ज्यादा टाइम नहीं लगना चाहिए, लेकिन आप थोड़ा सा मेंटली कैलकुलेट करोगे। ये मैंने आपको यहाँ पर स्टेप शो करके इसलिए दिखाएंगे आपको प्रॉब्लम ना हो, जो नए यूजर है, बाकी जो बंदे परफेक्ट है उनको तो ये क्वेश्चन बिल्कुल प्रॉब्लम बिल्कुल नहीं होगी उनको। नेक्स्ट बात करूं अगर नाइन की, तो देखो नाइन में लिखा है five into four plus half into x. तो ठीक है, यही लिखा है ना, five into four plus half into x equal to twenty four, यही लिखा है ना। अब देखो फाइव इंटू फोर कितना होता है, ट्वेंटी, ट्वेंटी जब अपोजिट साइड में आएगा तो ट्वेंटी फोर माइनस ट्वेंटी हो गया, तो ये कितना हुआ फोर। अब देखो हाफ लिखा है ना, एक्स बाई टू है तो ये टू इसके साथ मल्टीप्लाई में चला जाएगा, तो एक्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी, टू इंटू फोर मतलब एट। हम इसको देखकर, हमें ये स्टेप्स बिल्कुल नहीं फॉलो करने, डायरेक्ट क्वेश्चन को देखेंगे और ऑप्शंस पर क्लिक करेंगे। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं टेन की, तो देखो टेन में लिखा है three whole five by eight, three whole five by eight plus four whole three by four plus x equal to ten. अब देखो यहां पर भी कुछ कुछ है, यहाँ पर आठ दिया, यहाँ पर चार दिया है, तो एट इंटू थ्री कितना हुआ twenty four, twenty four plus five कितना हुआ ट्वेंटी नाइन बाई एट हो गया, प्लस फोर इंटू फोर कितना हुआ सिक्सटीन, सिक्सटीन प्लस थ्री कितना हुआ नाइनटीन, नाइनटीन बाई फोर, इसका डबल कर दो क्योंकि नीचे भी आठ है, तो नाइनटीन बाई फोर को डबल करोगे तो कितना आ जाएगा थर्टी एट, उन्नीस की दो से मल्टीप्लाई करोगे अड़तीस होगा, अड़तीस बटा आठ plus x equal to ten. अब देखो ध्यान देना है पर कि उन्नीस डिवाइडेड बाई आठ प्लस दोनों का बेस सेम है, डायरेक्ट ऐड कर दो, उन्नीस प्लस अड़तीस, अगर हम इसको ऐड करते हैं कितना बनेगा सिक्सटी सेवन डिवाइडेड बाई एट, और ये अगर x के इक्वल लिखेंगे तो ये अपोजिट में टेन माइनस में चले जाएंगे, ठीक है। तो अगर आठ से दस बार मल्टीप्लाई करूंगा तो ये अस्सी माइनस सड़सठ हो गया अल्टीमेटली, eighty minus sixty seven divided by eight, तो अस्सी में से सड़सठ हो गया तेरह बटा आठ आ गया आपका। लेकिन ये इम्प्रॉपर फ्रैक्शन है, इसको प्रॉपर में बना लो तो ये एट वन टाइम्स जाएगा, ठीक है, और ये फाइव बाई एट, तो one whole four by five by eight हमारा आंसर हो जाएगा। फ्रैक्शन में डायरेक्ट पूछता है तेरह बटा आठ, तो ये हमारा आंसर आता है one point six two five. Okay, तो ये भी हम कर सकते हैं डायरेक्टली। हमें क्या है कि ऑप्शंस देखने किस नेचर में ऑप्शंस दिए हुए हैं। नेक्स्ट अगर बात करूं ग्यारह नंबर की, लिखा है eighty percent of forty five, बहुत ध्यान देना इस क्वेश्चन को, eighty percent of forty five plus question mark equal to eighty. अब देखो क्वेश्चन मार्क के प्लेस पर एक्स रख लो, फोर्टी फाइव अपने आप में हंड्रेड परसेंट है, तो अगर मैं इसके दस परसेंट की बात करूं तो दस परसेंट कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारा फोर पॉइंट फाइव, ठीक है। अब दस परसेंट फोर पॉइंट फाइव है तो एट्टी परसेंट कितना होगा, एट से मल्टीप्लाई कर दो इसकी, तो जैसे ही मैं एट से मल्टीप्लाई करूंगा फोर पॉइंट फाइव की, तो मैं इसको नाइन बाई टू रख सकता हूं। अब यहां पर आप फोर पॉइंट फाइव मान के चलो, तो देखो फोर पॉइंट फाइव को क्या लिखोगे, नाइन बाई टू लिख देंगे इंटू, अब यहाँ पर कितना है हमारा एट है, तो दो से कितने बार कटेगा चार बार, और फोर इंटू नाइन कितना हुआ थर्टी सिक्स हुआ, thirty six plus x equal to कितना हो गया एट्टी हो गया, थर्टी सिक्स को अपोजिट साइड में लाओ, एट्टी माइनस थर्टी सिक्स हो गया। अब देखो अस्सी में से छत्तीस घटाओगे कितना बचेगा चौवालीस, डायरेक्टली आपका ये आंसर निकल कर आ जाएगा। एग्जाम्स में कुछ हम ऐसा ही फॉलो करेंगे, जितनी रफली कैलकुलेशन कर मिले उतनी कर लो, एटलीस्ट हमारे क्वेश्चंस तो बनेंगे ना। और ये स्पीड आपको तब आएगी जब आपको टेबल स्क्वायर मल्टीप्लिकेशन बहुत फास्ट होगी तब। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं बारह नंबर की, तो ये बारह नंबर का क्वेश्चन आप देख लो कि इसको हमें कैसे एग्जाम्स में अप्रोच करना होता है। डायरेक्टली हम लिखकर कर सकते हैं, पहले हम इन दोनों को जोड़ें, इसमें से घटा दें, लेकिन हम एक लाइन में करेंगे। कैसे, ये जीरो और जीरो जोड़ा कितना हुआ जीरो हुआ, जीरो में से जीरो घटा दिया, अल्टीमेटली आपको जीरो मिला।
अब देख लो पाँच और आठ कितना हुआ, तेरह, तेरह में से दो घटाया आपने कितना बचा, ग्यारह, ग्यारह का एक मैं यहाँ पर लिखूंगा और एक जो कैरी होगा वो मैं यहाँ पर लिख दूंगा। तो अब नेक्स्ट टाइम दो और एक तीन हो गया, ये आपका तीन हुआ। अब तीन में एक मैंने जोड़ा चार हुआ, ठीक है, चार में से छह तो आपका जाएगा नहीं, तो अगर आप चार में से जब आप छह घटाओगे तो नहीं जाएगा, तो आपको एक कहीं से कैरी लेना होगा, तो चौदह में से आपका छह घटेगा अल्टीमेटली, तो चौदह में से छह घटा कितना बचा, आठ यहाँ पर बचता है। तो आपने कैरी यहाँ छह से लिया होगा ना, तो छह की जगह पर अब क्या नया नंबर आ गया, पांच। अब देखो इस पांच और एक को जोड़ा छह, छह में से एक घटा दिया कितना बचा, फाइव, तो फाइव एट वन जीरो। मैं आपको बताना चाहूंगा Simplification की हमारी वीडियोस देखो, अगर आपको ये अप्रोच में प्रॉब्लम आ रही है तब, क्योंकि ऐसे क्वेश्चंस हमें अगर एग्जाम्स में आते हैं तो एग्जामिनर यही चाहता है कि आप ये वाली अप्रोच फॉलो करके इन क्वेश्चंस को सॉल्व करें, क्योंकि ये क्वेश्चन तो हर एक कर सकता है। सिक्स टू फाइव जीरो को लिखा, फिर वन वन एट जीरो को लिखा, इन दोनों को हमने जोड़ दिया, जो भी नंबर आया और उस नंबर में से मैंने वन सिक्स टू जीरो को लेस करके अपना फाइनली आंसर निकाल दिया। लेकिन ये चीजें मुझे एग्जाम्स में नहीं करनी, एग्जाम्स में करूंगा तो यहाँ पर थोड़ा सा लगभग दस से बीस सेकंड का हमारा वेरी टाइम हो सकता है। तो आप मत सोचना कि ये टाइम वेरी हो जाएगा, लेकिन एक्यूरेसी तो मेंटेन रहेगी, एक्यूरेसी आपकी यहाँ भी मेंटेन रहेगी अगर आपकी प्रैक्टिस बहुत मजबूत है तब। ओके, तो दोस्तों मैं यही चाहूंगा कि आप इन क्वेश्चंस को अपने आप एक से दो बार लगाएं और जहां पर भी आपको प्रॉब्लम्स आए तो आप जरूर कमेंट करके आप अपने क्वेश्चंस पूछ लें और इस वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब जरूर कर लें हमारे चैनल को यहां पर क्लिक करके, और इस वीडियो को शेयर करें अपने सारे दोस्तों तक, ताकि आपके ऐसे दोस्त जो बेसिकली कोचिंग अफोर्ड नहीं कर सकते। आप हमारे Current Affairs Funda पेज को भी ज्वाइन कर लें और साथ में ट्वीट कर सकते हैं एम Current Affairs के नाम से, ट्विटर हैंडल हमारा है एम Current Affairs। जो भी इंपॉर्टेंट चीजें हैं वो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल रखी हैं, आप वहां से देख सकते हैं। So thank you friends, have a good day.